नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका banker sathi चैनल में। साथियों, हमारी jaiib के लिए वीडियो लेक्चर सीरीज़ चल रही है, जिसमें यूनिट नंबर वन से लेकर यूनिट नंबर सिक्स तक हम डिस्कस कर चुके हैं पहले पेपर का, principle and practices of banking का, और आज Unit 7 डिस्कस करेंगे। साथियों, Unit 7 है factoring, forfaiting services and off balance sheet item. तो इसको शुरू करें इससे पहले साथियों, अगर आपने जो यूनिट वन से लेकर यूनिट सिक्स तक के जो लेक्चर्स मैंने अपलोड किए हैं banker sathi चैनल पर, आप उन्हें देख सकते हैं और सीक्वेंस में देखेंगे तो थोड़ा ठीक रहेगा, एक कनेक्शन बना रहेगा, कनेक्ट बना रहेगा आपका। और वीडियोस अगर पसंद आते हैं तो आप ज़रूर उन्हें लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले जो लेक्चर्स, वीडियो लेक्चर्स हैं वो भी उनकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और साथ ही कमेंट करके फीडबैक ज़रूर दें अपना। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो बताएं, अगर कोई कमी रह गई है कहीं तो वो भी ज़रूर बताएं। साथ ही अपना सजेशन कोई देना चाहें तो वो दे सकते हैं। कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं जिस पे वीडियो देखना चाह बनाना, जिस पर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं, तो आप सजेशन भी दे सकते हैं। तो साथियों, देर ना करते हुए शुरू करते हैं unit number seven, factoring, forfaiting services and off balance sheet item. तो साथियों, इसमें पहला टॉपिक हमारा जो है वो है Factoring. Factoring क्या होता है साथियों? Factoring is a service that is concerned with the financing and collection of the account receivable in domestic and international trade. ये क्या है साथियों? ये एक सर्विस है जो कि financing प्रोवाइड करती है in collection of account receivable in domestic and international trade. Basically होता क्या है साथियों, ये इनवॉइस के अगेंस्ट में, जो भी इनवॉइस होती है उसके अगेंस्ट में financing होती है। Factoring is a continuous arrangement in which receivables created out of sale of good or services are sold to an agency known as factor. एक एजेंसी होती है जिसको फैक्टर कहते हैं, वो रिसीवेबल्स जितनी भी होती हैं किसी exporter की या किसी सेलर की, तो उसकी इनवॉइस के अगेंस्ट में वो फैक्टर जो होता है वो उसको फाइनेंस कर देता है। और नॉर्मली जो इनवॉइस का अमाउंट है उसका पचासी परसेंट तक फाइनेंस कर दिया जाता है। और उसके बाद में जब बाकी जो पंद्रह परसेंट बचता है वो जब उसकी इनवॉइस का पेमेंट जब आ जाता है बायर के, बायर से, तो वो पैसा अपना जो फैक्टर होता है वो अपना जो चार्जेस हैं वो काट के बाकी पैसा जो exporter है या जो जिसने सेलर है जो उसको दे देता है। साथियों, एक बार और सिंपल लैंग्वेज में समझा देता हूँ। एक सेलर है, एक बायर है। नॉर्मली ट्रेड में एक बेचने वाला होता है, एक खरीदने वाला होता है। तो बेचने वाले ने कुछ बेचा, सौ रुपये का बेचा, तो एक एजेंसी के पास में जाएगा। मान लो उसका पेमेंट जो है वो दो महीने बाद आने वाला, उसकी टर्म्स हैं जिसने सामान ख़रीदा है उससे कॉन्ट्रैक्ट है कि भाई साठ दिन बाद में पेमेंट मिलेगा, लेकिन उसको पेमेंट अभी चाहिए, तो वो एक अपनी इनवॉइस लेके जाएगा और एक एजेंसी होगी जिसको फैक्टर कहते हैं उसके पास जाएगा। इनवॉइस वो फैक्टर उससे इनवॉइस ले लेगा और सौ में से पिचासी रुपये उसको तुरंत दे देगा और पिचासी परसेंट उसको तुरंत दे देगा। तो जो सेलर है जिसने सामान बेचा है उसको पिचासी रुपये तुरंत मिल गया और वो अपना उस पैसे को अपने यूज़ करना शुरू कर देगा। बाकी अब काम रह गया उसका फैक्टर का, जिसने पिचासी रुपये दिए हैं एजेंसी, वो उनसे फॉलोअप करेगी, जो बायर है जिसने सामान ख़रीदा है उससे फॉलोअप करेगी, और जब बाकी पेमेंट आ जाएगा, जब पूरा पेमेंट उसको रिसीव हो जाएगा, तो वो अपना चार्ज काट के बाकी पैसे भी जो मैन्युफैक्चरर था, जो सेलर था, उसको दे देगी। अब Factoring साथियों दो तरह की होती हैं, जिनके रिकोर्स, रिकोर्स Factoring कहते हैं इसको, विद रिकोर्स, या फिर नॉन रिकोर्स Factoring. तो नॉन रिकोर्स और रिकोर्स क्या होता है साथियों देखते हैं। रिकोर्स में क्या है कि जैसे अगर किसी सेलर ने कोई सामान बेचा, सेम एग्जांपल लेते हैं, सौ रुपये का कोई सामान बेचा है और वो इनवाइस लेके सौ रुपये की आता है फैक्टर के पास में और उसको पिचासी रुपये का फाइनेंस फैक्टर कर देता है। उसके बाद में जब मैच्योरिटी डेट आती है तो उसका पेमेंट आना है, जो ख़रीदार है उसका, बायर जो है उसका, उसकी तरफ से पेमेंट आना है सौ रुपये का, लेकिन वो अगर टाइमली पेमेंट नहीं करता है या पेमेंट किसी वजह से डिफ़र हो जाता है, तो उस केस में क्या है, जो फैक्टर है, एजेंसी जो है, वो जिसने, जिसको उसने फाइनेंस किया है, जो सेलर है, उससे ही अपना जो फाइनेंस किया हुआ अमाउंट है वो रिकवर करेगी। तो ये तो हो गया recourse with recourse. Non recourse के केस में साथियों क्या होता है, विदाउट रिकोर्स जिसको कहते हैं, उसमें अगर पेमेंट डिफ़ॉल्ट होता है तो जिम्मेदारी सेलर की या जो सामान बेच रहा है जिसने इनवॉइस दी है लाके, उसकी जिम्मेदारी कुछ नहीं रहती है उसमें। उसमें सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है वो रिस्क जो है नॉन पेमेंट का, वो एजेंसी के ऊपर आ जाता है, मतलब जो फैक्टर है उसके ऊपर आ जाता है। लेकिन इंडिया में ये वाला जो सिस्टम है ये नहीं चलता है, नॉन रिकोर्स वाला नहीं चलता है। हमारे यहाँ जो भी Factoring जो होती है वो विद रिकोर्स होती है, यानी कि अगर पेमेंट में अगर डिफ़ॉल्ट होता है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो जो पैसा है जो फाइनेंस जिस एजेंसी ने किया है फैक्टर ने, वो अपना पैसा जो है जिसको फाइनेंस किया है उससे वापस ले लेगी, उससे वसूल कर लेगी। अब ये दो तरह से होता है। domestic अगर इंडिया के अंदर ही ट्रेड हो रहा है तो domestic होता है, नॉर्मली जो है एट्टी परसेंट तक कर दिया जाता है, उसके बाद बीस परसेंट जो है, जो है जब पेमेंट आ जाती है उसके बाद में वो रेस्ट अमाउंट दे दिया जाता है। तो यही है, इसमें और कुछ खास नहीं है, इतना समझने के लिए काफ़ी है। साथ ही अगर ये सेम यही अगर इंटरनेशनल मार्केट में जब जहाँ पे एक्सपोर्ट इन्वॉल्व है, तो कोई एक्सपोर्टर है, उसने कुछ एक्सपोर्ट किया और वो अपना इनवॉइस लेके, रिसीवेबल्स अपनी लेके आ, जाता है फैक्टर के पास में, तो वहाँ पे उसको, उसको पेमेंट मिल जाती है। और पेमेंट जो है बाद में जब जो फॉरेन जो बायर है उससे जब पेमेंट आती है मैच्योरिटी पे, उस पर जो भी उनकी टर्म्स एंड कंडीशन है, साठ दिन नब्बे दिन, उस टाइम बाद जब पेमेंट आती है तो वो जो है फैक्टर को मिल जाता है।
तो इसमें साथियों यही है, ज़्यादा और कुछ ऐसा एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है आपको। एडवांटेज देख लेते हैं साथियों इसके Factoring के, बस आपको कॉन्सेप्ट समझना है साथियों, Factoring क्या है। Factoring बेसिकली इनवॉइस फाइनेंस की जाती है और एक एजेंसी है फैक्टर जिसे कहते हैं, तो वो इनवॉइस फाइनेंस करती है। जब ये domestic मार्केट में होता है तो इसे domestic factoring कहते हैं, और जब ये international trade के केस में होता है तो इंटरनेशनल हो जाता है। तो बस आपको इतना ही समझना है। एडवांटेज ऑफ Factoring क्या क्या है, तो साथियों एडवांटेज इसमें कई सारे हैं। सबसे अच्छा बड़ा एडवांटेज तो यही है कि कैश फ्लो बना रहता है। Factoring क्या है, जो अगर वो वही पर्सन जिसने एक्सपोर्ट किया है, अगर वो कहीं और से, अगर मान लीजिए उसको क्योंकि फंड्स की ज़रूरत पड़ेगी, उसे आगे भी अपना बिजनेस करना है, बट उसका जो फंड आएगा वो नब्बे दिन बाद आएगा या साठ दिन बाद आएगा, जैसा भी उसका कॉन्ट्रैक्ट है बायर के साथ में, तो उस टाइम के लिए उसको कैश अवेल करना पड़ेगा मार्केट से, जो कि हाई रेट पे हो सकता है। तो उस, उस हाई रेट के जो इंटरेस्ट है उससे उसको बचाता है। Customer gets instant finance against each invoice, हर एक इनवॉइस के अगेंस्ट में फाइनेंस मिल जाता है उसको तुरंत। लो मार्जिन रहता है, यानी कि ट्वेंटी परसेंट तक मार्जिन रहता है नॉर्मली, और एट्टी परसेंट तक उसका पैसा, ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट तक उसको रिकवर हो जाता है तुरंत। The customer gets large credit grace period. अच्छा, जो खरीदार है उसको भी आसानी से जो ग्रेस पीरियड मिल जाता है पेमेंट करने के लिए, आराम से टाइम मिल जाता है। और each invoice is followed up for payment by the factor on the due date and thereafter. और जो फैक्टर होता है वो हर एक इनवॉइस का फॉलो अप करता है। M I S report and sales ledger administration is totally taken care by factor. तो उसके बाद में जो सेलर है जिसने सामान बेचा है उसको अपनी इनवॉइस पे भी या जो कहते हैं अपनी जो बकाया जो है उसके लिए बार बार फॉलो अप करने की वो सब भी ज़रूरत नहीं है, वो सब भी काम फैक्टर कर लेता है। Factoring accelerates receivable turnover and improves operating cycle. तो साथियों रिसीवेबल टर्नओवर बेटर हो जाता है क्योंकि पैसा तुरंत आ जाता है, तो फिर वो अपने फिर बिजनेस में या मैन्युफैक्चरिंग में लगा देता है और ऑपरेटिंग साइकिल को भी बेहतर कर देता है। रिजल्टिंग इन मोर प्रोडक्शन, ज़्यादा प्रोडक्शन में रिजल्ट करता है, larger sales, higher profit and increase rate of interest, return on interest investment, return on investment. तो साथियों इसमें जैसे हम देख रहे हैं क्योंकि पैसा जो है वो फंसता नहीं है, वो तुरंत उसको मिल जाता है। जो सेलर है जिसने मैन्युफैक्चरिंग की उसको तुरंत पैसे इनवॉइस उसकी जनरेट हुई, उसने पैसा ट्रेड किया, सामान बेचा, और क्या भले ही वो बायर जो है उसका कितने नब्बे दिन बाद या एक सौ बीस दिन बाद पेमेंट करेगा, बट उसको सेलर को पेमेंट तुरंत मिल जाता है। तो उसके पास पैसा आ जाता है, वो फर्दर उसको मैन्युफैक्चरिंग में अपना लगाता है, प्रोडक्शन करता है और अपनी सेल्स बढ़ाता है। तो ये है साथियों। और इसमें क्या होता है, ये कंटिन्यूस प्रोसेस होती है, जैसे किसी एक इनवॉइस के लिए नहीं है, ये अरेंजमेंट होता है डिफरेंट, मतलब जितनी भी इनवॉइस जनरेट होती जाएंगी वो इनवॉइस फैक्टर को जाती जाएंगी और वो अरेंजमेंट ये चलता रहेगा, फॉलोअप फैक्टर करता रहेगा और अपना जैसे जैसे पेमेंट आती जाएगी और वो अपना जो है अपना कमीशन और या फिर अपने चार्जेस जो हैं वो डिडक्ट करके और बाकी पैसा सेलर को दे देगा। तो इस तरह से Factoring काम करता है। Forfaiting services क्या होती हैं साथियों? Forfaiting की डेफिनेशन है, when an exporter, exporter transfers his right to receive payment in favour of forfaiter, the transaction is called forfaiting. जब कोई exporter जो है अपना राइट टू रिसीव जो पेमेंट एक्सपोर्ट कर दिया, उसके बाद में पेमेंट रिसीव करने का राइट जो है वो forfaiter के फेवर में, फेवर में दे देता है, तो उसको ट्रांजैक्शन कहते हैं forfaiting. Thus forfaiting is a method of discounting of international trade receivable on a without recourse basis. इसमें विदाउट रिकोर्स बेसिस पे होता है साथियों, जो international trade में रिसीवेबल जो हैं वो उसको दे दी जाती हैं। Forfaiting is used for international trade transactions, international trade transaction के लिए यूज होती है। In fact it is the discounting of trade receivable such as draft drawn under letter of credit, bill of exchange, promissory note और other freely negotiable instrument on a no recourse basis. It is a highly flexible technique that allow an exporter to grant attractive credit terms to the foreign buyer without sacrificing his cash flow. अब and without the risk of possible late payment or default by the importer. इसमें साथियों रिस्क जो है forfaiter का रहता है, बल्कि लेकिन उसका नहीं रहता है, जो exporter है उसका रिस्क काफ़ी कम हो जाता है और इसीलिए वो अच्छी जो फ्लेक्सिबल, अ, जो है, अ, रेट उनको प्रोवाइड कर सकता है, अट्रैक्टिव डील दे सकता है बायर को, फॉरेन बायर्स को। ये कैसे काम करता है साथियों ये देखते हैं। मैकेनिज्म ऑफ Forfaiting क्या होता है। The exporter identifies his importer and signs with him a contract for sale of his good at a price negotiated between them. जब जो exporter है वो एक importer identify कर लेगा कि भैया मुझे सामान इसको बेचना है जो किसी फॉरेन कंट्री में है, उसके बाद में उनमें एक प्राइस नेगोशिएट होता है, उस प्राइस पे वो या फिर उसके बाद में कितना क्रेडिट पीरियड देना है वो सारी चीज़ें डिस्कस होने के बाद में वो एक्सपोर्ट किया जाता है। The exporter will also inform the importer that the exporter would discount the sales receivable with a forfaiter और and assign the receivable to the forfaiter. और ये भी वो बताएगा कि अपनी जो export receivables हैं, जो पेमेंट जो आनी है वो ऑलरेडी डिस्काउंट कर रहा है forfaiter के साथ में, तो ये इन्फॉर्मेशन वो इम्पोर्टर को दे देगा। और इसमें फिर जो फॉलोअप रहता है वो सारा जो forfaiter जो रहता है वो करता है। The exporter enter into forfaiting contract with the forfaiter. Then the actually export takes place. The debt instrument are drawn by the exporter seller, accepted by the importer and will be backed by unconditional standby letter of credit by the importer bank. The forfaiter sends these documents to the importer bank, which in turn notify receipt to the fortifier. The fortifier makes payment to the exporter 100% of the Of the value of export after deducting his discount and other incidental charges as per contract. अब इसमें क्या है साथियों, जब ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता है एक इंपोर्टर के बीच में, एक्सपोर्टर के बीच में और फोरफिटर के बीच में साइन होता है, उसके बाद में letter of credit, unconditional letter of credit importer की तरफ से जारी किया जाता है, इंपोर्टर के बैंक की तरफ से। और उसके बाद जो फोरफिटर जो है पूरा पेमेंट इनवाइस का जो है, जो भी एक्सपोर्ट हुआ है पूरा पेमेंट जो है hundred percent payment after deducting discount and other incidental, जो डिस्काउंट जो चार्जेस हैं Forfaiting जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है उसके चार्जेस हैं वो काट के बाकी पेमेंट पूरा कर देता है एक्सपोर्टर को। और जो after deducting his discount and other incidental charges, जो अपने चार्जेस हैं वो काटने के बाद में वो पैसा पूरा हंड्रेड परसेंट एक्सपोर्टर को दे देता है। In exchange of the exchange for the payment the forfaiter then takes over responsibility for claiming the debt from the importer. और जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है डेप्ट क्लेम करने की वो फिर फोरफिटर जो है वो अपने ऊपर ले लेता है कि भाई हम क्लेम करेंगे, अब आपको कोई मतलब नहीं है। The forfaiter either hold the notes till full maturity as an investment or sell them to another investor on a non recourse basis. The holder of the notes then present each receivable to the bank at which they are payable as they fall due. अब साथियों इसमें डिफ़ॉल्ट नहीं होता है नॉर्मली, क्योंकि इसमें Letter of Credit जो है एलसी जो है अनकंडीशनल लगी होती है। तो फोरफिटर क्या करता है, जब उसको होल्ड या तो होल्ड कर लेगा उस अमाउंट, उस पैसे को, उस बिल ऑफ एक्सचेंज को, क्योंकि वो तो ऑलरेडी पेमेंट कर चुका है एक्सपोर्टर को। अब फोरफिटर के पास क्या है, एक जो इनवाइस है या बिल ऑफ एक्सचेंज जो कॉन्ट्रैक्ट्स जो पेपर्स हैं, जब मैच्योरिटी उनकी आएगी, जब पेमेंट की ड्यू डेट आएगी, तो वो फॉलोअप करेगा एक्सपोर्टर से, वहाँ के बैंक से, और पेमेंट की डिमांड करेगा। जब वो पेमेंट आ जाएगा तो वो सेटल हो जाएगा खाता उनका, नहीं तो या फिर अगर वो उतने टाइम तक होल्ड नहीं करना चाहता तो ये जो है वो नेक्स्ट किसी और को भी, दूसरे इन्वेस्टर को भी सेल कर सकता है वही रिसीवेबल। और जो उनका होल्डर होगा, holder of notes, notes basically जो bill of exchange and other जो पेपर हैं, जो भी उनका होल्डर होगा, मान लीजिए या तो फोरफिटर जो पहला जो है वही है, या उसने किसी और को फर्दर अगर सेल कर दिया है तो वो पर्सन जो होल्डर होगा वो रिसीवेबल जो है रिसीव करेगा जब भी उनकी ड्यू डेट होगी, ड्यू है भाई। तो ये है साथियों डॉक्यूमेंट्स दिए हुए। Normally document required by forfaiter from the exporter will be कि क्या कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो हैं फोरफिटर अपने पास लेके रखता है, सप्लाई कॉन्ट्रैक्ट, एलसी और sign commercial invoice, letter of assignment, shipping documents, तो ये सारी चीज़ें हैं, बिल ऑफ लेडिंग, ये सारी चीज़ें जो हैं, मतलब सारे डॉक्यूमेंट जो हैं वो फोरफिटर अपने पास लेता है, क्योंकि पेमेंट की जो है वो ऑलरेडी पेमेंट एक्सपोर्टर को कर चुका होता है और उसे जो ड्यू डेट पे रिसीव करना, पेमेंट लेना है एक्सपोर्टर से उसके बैंक के द्वारा। अब Forfaiting के एडवांटेज क्या है साथियों? Forfaiting जैसे Factoring में देखा एट्टी परसेंट तक financing तुरंत हो जाती है, और इसमें क्या है Forfaiting में तो हंड्रेड परसेंट ही हो जाती है without risk recourse and not occupying exporters credit line.
That is to say, once the exporter obtains the financed funds, he will be exempted from responsibility to repay the debt. इसमें साथियों exporter के लिए बहुत फ़ायदा है, क्योंकि जैसे ही हंड्रेड परसेंट financing एक तो हो जाती है, पूरा पैसा उसको मिल जाता है, और दूसरा क्या है, विदाउट रिकोर्स रहता है, तो उसकी लाइबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है डेप्ट पे करने की वो नहीं रहती है। इन केस अगर पहली बात तो पेमेंट डिफ़ॉल्ट होता नहीं है, बट अगर हो जाता है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसमें केस में नहीं होती है। Forfaiting improves cash flow of the exporter by converting receivable into current cash inflow, क्योंकि रिसीवेबल कैश फ्लो इंप्रूव हो जाता है, ये तो बिल्कुल जाहिर सी बात है, कैश फ्लो इंप्रूव होगा क्योंकि जो रिसीवेबल्स हैं उनकी वो कैश में तुरंत कन्वर्ट हो जाती हैं। Forfaiting saves administration cost, administration cost save होती है, उनको ज़्यादा कोई मैनेजमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें बस अपना आ, उस पर ध्यान देना है, अपने प्रोडक्शन पर, बाकी कामों पर ध्यान देना है और रिसीवेबल्स की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Forfaiting increases trade opportunity, trade opportunity increase करती है क्योंकि the exporter is able to grant credit to his buyers freely and thus be more competitive in the market. अच्छा, वो अपने आराम से क्रेडिट अपने बायर्स को दे सकता है क्योंकि उससे तो कैश तुरंत मिल ही जाना है। इस तरह से कॉम्पिटिटिव ज़्यादा हो सकता है, वो अपनी जो कॉम्पिटेंस है वो बढ़ा सकता है। Forfaiting also help to realise price transfer. The exporter can also transfer the corresponding financing cost into the sales price. तो ये भी है, प्राइस ट्रांसफर में हेल्प हो जाती है। साथ ही forfaiting enable the exporter to avoid various risk, उसके रिस्क काफ़ी कम हो जाता है, डिफर्ड पेमेंट, इंटरेस्ट रिस्क और ये करेंसी रिस्क, ये सारी रिस्क जो है exporter की ख़त्म हो जाती है। एक तरह से उसकी टेंशन सारी ख़त्म, सारी टेंशन जो है वो जो एजेंसी है उसके पास पहुंच जाती है। अब साथियों देखते हैं Off-Balance sheet items क्या होते हैं। जैसे कि नाम सजेस्ट कर रहा है, Off-Balance sheet आइटम वो होते हैं जो कि balance sheet में शो नहीं करते हैं, लेकिन balance sheet में शो तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन चांसेस हैं कि वो फ्यूचर में कभी भी एसेट या लाइबिलिटी में कन्वर्ट हो सकते हैं। तो ऐसे कौन से आइटम हैं, इन आइटम्स को क्या करते हैं साथियों, जैसे कि इनमें से एक आता है contingent liability. Contingent liability होती है जो नॉर्मली तो क्रिस्टलाइज होने के चांसेस कम होते हैं, बट फ्यूचर में हो भी सकती है। मान लो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अभी है नहीं है लेकिन सामने आ सकती हैं, चांसेस कुछ एक हैं उनके। तो इनको क्या करते हैं साथियों, डायरेक्ट balance sheet में शो नहीं करते हैं, बट नीचे notes notes to the balance sheet में शो करते हैं, अलग से नोट्स बना के शो करते हैं। लेकिन but once these commitments crystallize they also become part of asset and liabilities to the bank and have to be shown in the balance sheet. और अगर उसके बाद में कभी भी अगर ये एक्चुअली में वैसा हो जाता है जो हमने सोच रखा है कि ऐसा हो सकता है, तो अगर एक्चुअली में अगर वो लाइबिलिटीज सामने आ जाती हैं, वैसा हो जाता है, तो फिर इनको balance sheet में शो करना होता है। तो ये एग्जाम्पल हैं कुछ उसके ट्रेड आइटम्स के, जो Off-Balance sheet items के, जैसे डायरेक्ट क्रेडिट हैं, certain transaction related to contingent terms, stand by L C, short term liquid liquidating trade related contingencies, ये अलग अलग हैं वेरियस साथियों। फॉरेन फॉरवर्ड एसेट परचेज है, नोट इशू, जो कि आज नहीं पता कि उनकी ज़रूरत पड़ेगी बट फ्यूचर में वो चीज़ें सामने आ सकती हैं। Guarantees issued on behalf of stock broker, market makers, commitment to provide liquidity facility, foreign exchange open position, open position in gold, forward rate agreement, interest rate swaps. तो ये सारी चीज़ें हैं जो अभी नहीं है but maybe in future they may crystallize और उनको फिर शो करने की ज़रूरत पड़ेगी balance sheet में। Guarantee क्या होती है साथियों? Bank guarantee is one of the facility that bank extend to its customer. A contract of guarantee is a contract to perform the promise और discharge liability of a third person in case of default. अब इसमें क्या है साथियों, Bank Guarantee इशू करती है किसी और प्रॉमिस करती है, कॉन्ट्रैक्ट करता है कि अगर जो भी अगर लाइबिलिटी जो है किसी पर्सन की वो बैंक अपने ऊपर ले लेता है और in case of default bank जो है वो डिस्चार्ज करेगा वो लाइबिलिटी। तो कितनी तरह की जो है लाइबिलिटी Guarantee इशू की जाती है, मेनली तीन तरह की इशू की जाती हैं साथियों। परफॉर्मेंस Guarantee होती है, फाइनेंशियल Guarantee होती है, डिफर्ड पेमेंट Guarantee होती है। तीनों को देखते हैं। परफॉर्मेंस Guarantee उस केस में होती है जब कोई प्रॉमिस टू परफॉर्म कुछ किया गया है, the guarantee issued in respect to performance of a contract और obligation. कोई कॉन्ट्रैक्ट या obligation है उसको पूरा करने का की जिम्मेदारी किसी पर्सन पे है और उसकी Guarantee उसके बैंक ने ली हुई है, तो इन केस अगर वो परफॉर्मेंस नहीं करता है, नॉन परफॉर्मेंस करता है या शॉर्ट परफॉर्मेंस करता है, जो ऑब्लिगेशंस हैं वो फुलफिल नहीं करता है, तो बैंक के ऊपर लाइबिलिटी आएगी। बैंक को कहा जाएगा कि इस पर्सन ने ये जो एज़ पर कॉन्ट्रैक्ट जो है वो परफॉर्मेंस नहीं किया है, तो उसकी लाइबिलिटी आपके ऊपर है। तो जो भी मॉनेटरी लॉस उस पर्सन को हुआ है, फाइनेंशियल लॉस जो थर्ड पर्सन को हुआ है, उसकी लाइबिलिटी बैंक पे करेगा। उसकी लाइबिलिटी जो है वो बैंक की लाइबिलिटी, बैंक की तरफ से पेमेंट, उसके जो नुकसान है उसकी भरपाई, लॉस जो है वो बैंक कर पे करेगा। फाइनेंशियल Guarantee साथियों क्या होती है? Many times bank issue guarantee in respect to constituents financial liabilities wherein purely monetary obligation of the customer are involved. In lieu of such financial commitment bank issues guarantee which is known as financial guarantee. जहाँ फाइनेंशियल्स पूरी तरह से इन्वॉल्व इन्वॉल्व होते हैं, मतलब कोई और परफॉर्मेंस करके नहीं दिखानी बट फाइनेंशियल इन्वॉल्व होते हैं और कुछ देनदारियाँ होती हैं, वहाँ पे जो Guarantee इशू होती है उसे फाइनेंशियल Guarantee कहते हैं। एग्जाम्पल क्या क्या है? Guarantee in favour of customs authority. Customs authority को कुछ पेमेंट करनी है किसी पर्सन को, उसकी Guarantee अगर बैंक ने ले ली है तो वो फाइनेंशियल Guarantee में आएगी। Bank guarantee in favour of tax authority या फिर किसी bank guarantee in respect of any disputed liability. कोई डिस्प्यूटेड लाइबिलिटी है और बैंक अगर फाइनेंशियल Guarantee ले लेता है तो फिर वो अगर थर्ड पर्सन जिसके जो पर्सन है जिसके अगेंस्ट में, जिसके बिहाफ पे बैंक ने Guarantee ली है, तो उसका obligation जो है वो बैंक के ऊपर होता है और वो फाइनेंस जो है उसको पूरा करना बैंक का काम है। फिर डेफर्ड पेमेंट Guarantee है साथियों, ये उसमें होती है जैसे कोई पर्सन है वो कुछ मशीनरी या कैपिटल इक्विपमेंट कुछ परचेज़ करता है और चाहे इंडिया में करे या इंडिया से बाहर से करे, उस केस में अगर मान लीजिए उसने कुछ एडवांस पेमेंट, जैसे कोई सपोज़ कर लेते हैं कोई एक लाख रुपए का कोई सामान है वो एक किसी पर्सन ने ख़रीदा है, तो जो ख़रीदार है वो उसके, उसने मान लीजिए दस रुपये, दस परसेंट दे दिया, एक लाख रुपए का है, उसने दस हज़ार रुपये पेमेंट कर दिया है, बाकी नब्बे हज़ार जो है उसको तीस दिन साठ दिन बाद देना है, दो महीने बाद देना है। तो इस बीच में जो बेचने वाला है, जो सप्लायर है, वो कहेगा कि नहीं मुझे आप पे भरोसा नहीं है इतना, आप अपने बैंक से गारंटी मुझे इशू कराइए कि आप इतने दिन बाद में पेमेंट करोगे, और अगर आप नहीं करते हो तो बैंक आपका करेगा। तो उस केस में बैंक अगर उस पार्टी को जानती है तो वो जो बायर है जिसने सामान ख़रीदा है तो उसके बिहाफ पे बैंक जो है गारंटी इशू कर देती है, डिफर्ड पेमेंट गारंटी। और अगर सब कुछ सही रहता है और पेमेंट टाइमली हो जाता है तो ठीक है, बैंक अपना जो उसके कॉस्ट हैं, चार्जेस हैं जो गारंटी इशू करने के, वो ले लेती है। लेकिन इन केस अगर पेमेंट डिफ़ॉल्ट होता है, जो पर्सन है जिसके बिहाफ पे बैंक ने गारंटी इशू की है वो नहीं कर पाता है पेमेंट टाइम पे, तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो बैंक की होती है कि उसे पेमेंट करनी है। नॉर्मली जो होता है ये पेमेंट गारंटीज़ वगैरह होती हैं, ये बैंक्स तभी इशू करते हैं जब उनके पास में उतनी, जिस पर्सन की अगेंस्ट, जिस पर्सन की हमें गारंटी लेनी है, जिस बैंक को लेनी है, उस पर्सन की उतनी एफ डीज़ हैं या एसेट्स उसके जो हैं वो बैंक में मॉर्टगेज हैं या उसकी लिमिट बनी हुई है, तो वो तभी बैंक गारंटी लेता है नॉर्मली। अब इसके बाद में Letter of Credit की बात कर लेते हैं। एलसी क्या होती है? Letter of Credit is a defined undertaking issued by a bank on behalf of buyer to the seller to pay for goods and services provided that the seller represent document which comply fully with the terms and condition of the documentary credit. There are three formal contractual relationship in the use of documentary credit as means of payment and these are. साथियों, Letter of Credit का होता है एक डेफिनेट अंडरटेकिंग है जो कि इंपोर्टर, नॉर्मली इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के केस में ये होता है। तो इंपोर्टर जो है उसका बैंक, जो बायर है या इंपोर्टर है उसके बिहाफ पे उसका बैंक जो है एलसी इशू करता है, Letter of Credit इशू करता है to the seller to pay for goods और services provided the seller present document which comply fully with the terms and condition of documentary credit. और ये सेलर को, के, को के फेवर में एलसी इशू करता है और उसमें कंडीशन होती है प्रोवाइडेड कि सेलर जो है प्रॉपर डॉक्यूमेंट प्रेजेंट करे, जो भी उसमें कॉन्ट्रैक्ट में, एलसी के कॉन्ट्रैक्ट में टर्म्स एंड कंडीशन मेंशन है, उतने सारी अगर डॉक्यूमेंट जो है वो एक्सपोर्टर या सेलर प्रेजेंट कर देता है तो बैंक उसको टाइम पे पेमेंट करेगा। उसमें Letter of Credit के केस में जो पेमेंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ड्यू डेट पे वो बैंक की होती है, और लेकिन उसके जो डॉक्यूमेंट हैं वो अगर रिसीव हो जाते हैं बैंक को, वो भी टाइमली मैनर में और एज पर जो कॉन्ट्रैक्ट जो उसमें टर्म्स एंड कंडीशन है एलसी में इशू मेंशन है उसके हिसाब से अगर हो जाते हैं तो बैंक के पास तो जो पेमेंट ड्यू डेट पे करना है वो बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
The contractual relationship between buyer and seller as evident by the terms of the sale contract. Terms of sale contract होता है, सेल्स कॉन्ट्रैक्ट जो होता है उसके टर्म्स के हिसाब से होता है। Parties to the letter of credit, letter of credit की पार्टीज कौन कौन सी होती हैं साथियों? एक तो एप्लीकेंट हो गया, जिसको एप्लीकेंट कौन होगा? एप्लीकेंट होगा जो इम्पोर्टर, जो सामान खरीद रहा है, मंगा रहा है कहीं बाहर से, तो वो एप्लीकेंट हो गया, बायर भी कह सकते हैं उसको, तो वो एप्लीकेंट होगा। इशूइंग बैंक होगा, इशूइंग बैंक कौन सा होगा? जो इम्पोर्टर का ही बैंक होगा। मान लीजिए कोई इम्पोर्टर इंडिया में है और कुछ सामान वो यूएस से मंगा रहा है, तो इंडिया का जो इम्पोर्टर होगा वो अपने बैंक में जाएगा और इसका इशू करवाएगा एलसी, तो इशूइंग बैंक जो हो गया वो इंडिया का होगा उसका। एडवाइजिंग बैंक कौन होगा? करस्पॉन्डेंट ब्रांच, करस्पॉन्डेंट और a branch of issuing bank is able to authenticate the LC. Advising bank साथियों जो, जो इशूइंग बैंक है उसी की कोई ब्रांच या ऑफिस जो होगा वो उसको एडवाइज कर देगा। Confirming bank, some, some role as same role as advising bank, except the confirming bank provide an undertaking to the beneficiary that notwithstanding any occurrence or they will pay, accept or negotiate document presented in conformity with the terms and condition of the letter and credit. Confirming bank वो होता है जो एलसी को टर्म्स एंड कंडीशन को कंफर्म करता है कि अगर वो प्रॉपर डॉक्यूमेंट अगर प्रेजेंट किए जाएंगे तो पेमेंट जो है एक्सपोर्टर को किया जाएगा। बेनिफिशरी कौन हो गया साथियों? बेनिफिशरी वो एक्सपोर्टर हो गया जो सामान भेज रहा है, तो वो बेनिफिशरी हो गया। अब type of credit, letter of credit कितने की होंगे और irrevocable letter of credit. Irrevocable letter of credit कौन सा होता है? जो कि एक बार जो एलसी की टर्म्स एंड कंडीशंस बन गई उसके बाद में वो टर्म्स एंड कंडीशन चेंज नहीं होंगी। कब हो सकती हैं? केवल जब उसमें कंसेंट हो, जो भी पार्टीज़ उसमें इन्वॉल्व हैं सबका कंसेंट हो, तभी Letter of Credit की टर्म्स एंड कंडीशन चेंज होगी, अदरवाइज़ नहीं होंगी। तो यही है। और अगर कोई एलसी खुलती है, Letter of Credit इशू किया जाता है एलसी में, एलसी खुलती है और अगर उसमें कुछ मेंशन नहीं है कि वो इरिवोकेबल है या रिवोकेबल है, तो फिर उसको इरिवोकेबल ही माना जाता है। और सबसे ज़्यादा कॉमन जो है वो यही है, irrevocable letter of credit. Revocable letter of credit क्या होता है? This type of credit may be amended और cancelled by the applicant at any time. इसमें जो एप्लीकेंट है, जिस जो जिसने एलसी खुलवाई है, वो कभी भी उसकी टर्म्स एंड कंडीशन चेंज कर सकता है। तो बैंक की नज़रों में इसकी कोई वैल्यू नहीं होती रिवोकेबल Letter of Credit की, क्योंकि जो पर्सन जो है वो कभी भी अपनी टर्म्स एंड कंडीशन अगर चेंज कर लेता है तो उसको बैंक नहीं मानता है। बैंक जनरली जो काम करते हैं वो इरिवोकेबल Letter of Credit पे ही काम करते हैं। अनकन्फर्म्ड Letter of Credit क्या होता है साथियों? Unconfirmed letter of credit constitute undertaking on the part of issuing bank to effect payment to the beneficiary against credit. Confirming document advising bank has no engagement or responsibility as regard of payment. Even if confirming document are presented, the advising bank will make decision on their availability, ability to pay effect payment at the time of present. Unconfirmed क्या होता है साथ ही, जिसमें confirming bank involve नहीं होता है और एडवाइजिंग बैंक होता है वही डिसीजन लेता है पेमेंट का। कंफर्म Letter of Credit क्या होता है? कंफर्म The confirmation constitute the undertaking of the confirming bank in advising to the issuing bank to effect payment upon presentation at its account of credit. Confirming, confirming bank undertake the effect payment. इसमें साथियों कंफर्मिंग बैंक जो है वो अंडरटेक करता है कि मैंने अगर एज पर जो टर्म्स एंड कंडीशन है डॉक्यूमेंट प्रेजेंट किए जाते हैं तो कंफर्मिंग बैंक जो है वो पेमेंट करवाएगा। एक्स्ट्रा लाइबिलिटी जो है कंफर्मिंग बैंक के ऊपर आ जाती है पेमेंट करने की। रिवॉल्विंग Letter of Credit साथियों क्या होता है? रिवॉल्विंग Letter of Credit है जब बायर और सेलर, सेम बायर और सेम सेलर बार बार डील आपस में करते हैं, बार बार उनका नॉर्मली चलता रहता है, तो बार बार एलसी खुलवाने की बजाय जो टाइम बचाने के लिए एक रिवॉल्विंग Letter of Credit बना लेते हैं, उसी को एक्सटेंड किया जाता है। जैसे बार बार अलग अलग एलसी हर ट्रेड के लिए खुलवाने की बजाय एक बार एलसी खुलवा ली और वो रिवॉल्व, रिवॉल्विंग एलसी कहते हैं, वही चलती रहती है। Stand by Letter of Credit क्या होता है साथियों? Stand by Letter of Credit performs a similar function to the bank guarantee. Bank guarantee की तरह ही काम करता है, but is issued in a format corresponding to that of documentary credit. लेकिन ये डॉक्यूमेंट्री क्रेडिट के फॉर्मेट पे खुलता है, वो Bank Guarantee की तरह ही काम किया जाता है। Like a bank guarantee, a standby letter of credit on first demand usually against the beneficiary simple declaration that non-payment, non-performance accompanied by minimum supporting document. इसमें साथियों जो सेलर है या जो एक्सपोर्टर है उसके लिए बहुत बेनिफिट है, क्योंकि stand by Letter of Credit में जो मिनिमम अगर वो डिक्लेरेशन देता है कि पेमेंट में डिफर हुआ है तो वो Bank Guarantee की तरह जो भी है ओनस जो है बैंक के ऊपर है पेमेंट करने का, और बैंक उसको पेमेंट कर देता है। ट्रांसफरेबल Letter of Credit क्या होता है, जिसमें Letter of Credit जो है ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो credit, transferable credit are required when the seller is acting an agent in an export order. जो सेलर है वो एजेंट की तरह काम करता है, मतलब वो भी किसी और से पर्सन से, अ, सामान खरीद के बीच में है उससे खरीद के फिर वो फर्दर सेल करता है, तो उसमें ट्रांसफरेबल जो है एलसी काम करती है। The credit must be specifically designed designated as transferable unless the credit terms stated otherwise. It may only be transferred once. और ये ट्रांसफरेबल होता है साथियों, लेकिन ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि सिर्फ एक बार ही एलसी जो है वो ट्रांसफ़र की जा सकती है किसी सेकंड पर्सन के पार्टिसिपेंट के नाम पे। ऐसा नहीं है कि ट्रांसफरेबल है तो बार बार उसको ट्रांसफ़र किया जाए। Back to back Letter of Credit क्या होता है साथियों? Back to back under Letter of Credit LC transaction there are occasion when beneficiary of the letter of credit is not in possession of actual material required to be supplied under the LC. He has to therefore to procure such material either from manufacturer of the another trade. In such a case, it will be necessary for him to open another LC at his end in favor of concerned manufacturer or trader for supply of goods to himself for the purpose of shipment under original credit. अच्छा, अब इसमें साथियों क्या है, जैसे कोई, अ, मान लीजिए कोई इंपोर्टर है इंडिया में, वो एलसी खुलवाई उसने, और कोई एक्सपोर्टर है यूएस में जिससे बात हुई, वो एक्सपोर्ट कर रहा है यूएस से इंडिया को, लेकिन वो एक्सपोर्टर जो है मिस्टर एक्स मान लेते हैं, वो खुद भी वो सामान नहीं बनाता है, वो खुद किसी और से अपने कंट्री में मिस्टर वाई जेड किसी और से थर्ड पर्सन से वो ख़रीदता है, उसके बाद यहाँ पे सप्लाई करता है। तो पहले तो एक Letter of Credit तो जारी होगा यहाँ के इम्पोर्टर के द्वारा जो मिस्टर एक्स के नाम पे हुआ। दूसरा मिस्टर एक्स जो जिस मैन्युफैक्चरर से ख़रीदेगा वो अपने बिहाफ पे उससे ख़रीदेगा, वो उसके कंट्री में भी हो सकता है, किसी दूसरी कंट्री से भी मंगा सकता है। तो उस केस में वो इम्पोर्टर हो जाएगा और वो जिससे ख़रीद रहा है वो एक्सपोर्टर हो जाएगा। तो ये जो पहले जो लेट एलसी जो यहाँ से जो ओरिजिनल इंपोर्टर है इंडिया का, उसने जो Letter of Credit जारी किया है उसके टर्म्स एंड कंडीशन से मैच करती हुई, उसकी जो गाइडलाइंस हैं उनसे मैच करती हुई एलसी दूसरी एलसी जारी की जाएगी जो यूएस में जारी होगी, क्योंकि वो वो इम्पोर्टर होगा, वहाँ के लिए वो इम्पोर्टर हो जाएगा, तो वो जारी करेगा। और जब इस तरह के जो Letter of Credit जारी होते हैं जहाँ जो पर्सन है वो इम्पोर्टर की तरह भी एक्ट कर रहा है और उसके बाद में ख़रीद के फिर वो नेक्स्ट कहीं और एक्सपोर्ट करता है, तो उस Letter of Credit को back to back Letter of Credit कहते हैं। Red clause and green clause Letter of Credit, साथियों ये ज़्यादा अब यूज़ नहीं होते हैं। Red clause Letter of Credit one of which provide for advance payment to the exporter for the purpose of procuring shipment material and arranging for. साथियों रेड क्लॉज और ग्रीन क्लॉज ये दोनों ही सिमिलर हैं और वो नॉर्मली जो है यूज़ नहीं होते हैं, अब ज़्यादा रिलेवेंट नहीं है। और ये साथियों क्या होता है, एक तरह से एडवांस पेमेंट कर दी जाती थी एक्सपोर्टर को, ताकि वो उसी पेमेंट से, मान लो जो एलसी खुली, जो जो उसे सामान सप्लाई करना उसका पैसा उसको पहले ही आ गया और उसके बाद में उसी पैसे को उसने यूज़ करके वो मैन्युफैक्चरिंग अपने यहाँ की, रॉ मटेरियल वगैरह खरीदने का काम जो है वो उसी पैसे से कर देगा जो उन्हें एक्सपोर्ट करना है, अभी किया नहीं है, पैसा पहले आ गया और उस पैसे को यूज़ करके वही सामान उस पर बनाता है और उसके बाद में एक्सपोर्ट करता है। अब नॉर्मली ये यूज़ में नहीं है क्योंकि हमारे पास और इंडिया में क्या है साथियों, आजकल जो है वो पैकिंग क्रेडिट काफ़ी ज़्यादा चल रहा है और काफ़ी कंसेशनल रेट, इंटरेस्ट रेट पे पैकिंग क्रेडिट दिया जाता है एक्सपोर्टर्स को, तो इसलिए जो रेड क्लॉज ग्रीन क्लॉज का है ज़्यादा कॉन्सेप्ट अब चल नहीं रहा है, क्योंकि उनको जो अगर क्रेडिट चाहिए होता है तो उनको जो है पैकिंग क्रेडिट दे दिया जाता है जिससे कि वो अपना मैन्युफैक्चरिंग कर सकें, अपने ऑर्डर को एग्जीक्यूट कर सकें। फॉरवर्ड एक्सचेंज कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है साथियों? फॉरवर्ड एक्सचेंज जैसे कि आप जानते हैं कि करेंसीज जो हैं या जैसे जो करेंसी जो international trade जब होते हैं उसमें करेंसी के इंटरेस्ट के रेट जो हैं चेंज होते रहते हैं। हर दिन आप देखते होंगे कि डॉलर के मुकाबले इंडिया का रुपी का रेट इतना कम है, ज़्यादा है, बढ़ गया। तो उस केस में जो है जो एक्सपोर्टर और इम्पोर्टर हैं ये काफ़ी ज़्यादा रिस्क पे रहते हैं करेंसी के एक्सचेंज रेट रिस्क उनको हमेशा रहता है।
तो उसको हेज करने के लिए, उसको मिनिमाइज़ करने के लिए है क्या करते हैं ये लोग, पहले से ही रेट बुक कर लेते हैं कि भाई उस समय मान लीजिए अगर कोई एक्सपोर्टर है, उसको ये उम्मीद है कि मेरे पास जो आगे छः महीने बाद कुछ पेमेंट आनी है या मुझे एक्सपोर्ट करना है उस समय, और उस समय अगर रेट क्या होंगे वो कम भी हो सकते हैं, ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन अगर वो चाहता है कि फ्लक्चुएशन का डर उसको ना रहे तो एक बैंक के साथ मिलकर एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया जाता है कि उस समय चाहे भले ही कोई भी रेट रहे, चाहे कम हो या ज़्यादा हो, बट जो उनका जो कॉन्ट्रैक्ट हो गया, फॉरवर्ड रेट जो बुक हो गया, उनको जो पेमेंट कन्वर्जन जो रेट लगेंगे वो वही लगेंगे जिस रेट में उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है आज के दिन में। तो यही इसमें दिया हुआ है साथियों, forward exchange rate contract is a firm contract between bank and its customer. ये बैंक और कस्टमर के बीच में होता है for purchase and sale of specific quantity of a foreign currency at a pre determined exchange rate. Exchange rate rate जो है वो प्री डिटरमाइंड हो जाता है, इसमें फिक्स हो जाता है कि इसी एक्सचेंज रेट पे हमें जो है कन्वर्जन किया जाएगा, चाहे भले ही उस समय रेट कम हो या ज़्यादा हो। Forward exchange contract is a method of protecting oneself against the exchange rate fluctuations. Exchange rate में जो भी फ्लक्चुएशन है उनसे अपने आप को बचाने के लिए और जो रिस्क जो है कन्वर्जन में जो रिस्क होती है उसको हेज करने के लिए, हेजिंग के लिए इसको यूज़ किया जाता है। अब forward contract rate, F R A and interest swap rate, तो ये वही है। एफ आर ए तो हमने देख ही लिया साथियों कि Forward Rate Agreement जो होता है, both F R A and I R S are such instrument that can provide effective hedge against interest rate risk. जो भी इंटरेस्ट रेट जो कम ज़्यादा होते हैं उनके अगेंस्ट में जो भी रिस्क इन्वॉल्व है उसको हेज करने के लिए, उसको मिनिमाइज़ करने के लिए इनका यूज़ किया जाता है। तो IRS क्या होता है साथियों, आई FRA जो है फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट है between two parties to exchange interest payment for a notional principal amount on the settlement date for a specified period from start date to the maturity date. मतलब फिक्स रेट जो है इंटरेस्ट का वो है, उस पर हमें एक्सचेंज रेट जो है वो इंटरेस्ट रेट जो है वो पेमेंट किया जाएगा। IRS is a financial contract between two parties exchanging और swapping a stream of interest payment for a notional principal, एक कोई नोशनल Principal मान के कोई भी, on multiple occasions during a specified period. Such contract generally involve exchange of fixed to floating और floating to fix rate of interest. इस IRS में क्या है साथियों, फिक्स से फ्लोटिंग में और फिक्स फ्लोटिंग से फिक्स में इंटरेस्ट रेट चेंज होने का कॉन्ट्रैक्ट जो है किया जाता है। Accordingly on each payment date that occurs during the swap period, cash payment based on fixed floating and floating rate are made to by the parties to one another. और कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से जो भी पेमेंट की डेट होती है उसमें पेमेंट्स जो हैं पार्टीज़ के बीच में एक दूसरे को पेमेंट कर देते हैं।
तो साथियों ये तो था, <clears throat> इसके साथ ही यूनिट पूरी हो रही है, इसमें और टॉपिक्स नहीं है। तो साथियों आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये टॉपिक कैसा लगा। इसमें काफ़ी कुछ कॉन्सेप्चुअल है, आपको एक बार चीज़ें समझ में आ जाएंगी तो आसान हो जाएगा। आप एक बार में अगर ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते आप वीडियो को दो तीन बार देख सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ी नया है। अगर आपने नॉर्मल बैंकिंग में इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता, जो लोग फॉरेक्स की ब्रांचेज़ में है उनको इसका आइडिया रहता है, बट नॉर्मल जो ब्रांचेज़ में है उनको ज़्यादा आइडिया नहीं रहता है। तो ये है, और वीडियो देखें साथियों पूरा शुरू से अंत तक, और अगर पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और साथियों कमेंट्स ज़रूर करें। कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, अगर कोई कमी है वो भी बताएं, अच्छा लगा तो भी आप बताएं। और साथ ही कोई स्पेसिफिक अगर आपकी रिक्वेस्ट है, कोई अगर आप चाहते हैं कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे वीडियो कि मैं बनाऊं तो आप वो भी बता सकते हैं। कोई और भी सजेशन आपका है तो कमेंट्स में दे सकते हैं। साथ ही साथ ही जितने भी हमारे banker sathi हैं जो jaiib का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनके साथ आप इसको शेयर भी करें। तो साथियों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब।